हेलो फ्रेंज, वलकम टू माई चैनल, तो आज मैं शेयर करने जारी हूँ मैदे की बरफी, तो चलिए वीडियो को स्टाट कर लेते हैं, तो मैदे की बरफी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है, एक काप से थोरा सा कम चीनी जिस हिसाब से मैंने चीनी लिया है, उसी हिस गी को, और फिर डाल देंगे हमारी मैदे को, तो मैदा डालने के बाद फिर हम अच्छी तरीके से देशी घी में मैदा को चला कर मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम गेस की जो फ्लेम है, उसे बिलकुल हम लो रखेंगे, और इसी तरीके से चला कर हम इसे लगबक तीन से चार चेंज हो जाए तो तीन से चार मिनिट के लिए हम इस तरीके से कंटिन्यू चला कर मेदा को बुन लेंगे और गेस के जो फ्लेम है उसे आप लोड रखिएगा नहीं तो मेदा जो है वो नीचे से जल जाएगी तो जब आप तीन से चार मिनिट के लिए बुनने के बाद आपको जब लगे कि मेदा जो है वो अच्छी तरीके से बुन चुकी है या हलका सा कलर चेंज हो चुकी है मेदा की तो इस टाइम पर हम केस को आफ कर देंगे और मेदे को निकाल लेंगे पैन से तो यहाँ पर जिस पैन में हमने मेदा को बुने ते उसी सेम पैन में अब हम डाल देंगे हमारी चिनी को और फिर इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी लगबख तीन से चार चमच पानी इसमें डाल देंगे तो अब हम चिनी की एक तारवाली चाशनी बनाएंगे तो अब हम गेस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और चिनी को इस तरह किसे लगातार चलाते हुए चिनी को अच्छी तरह किसे पानी में मेल्ट कर लेंगे पहले तो 2-3 मिनिट के बाद जब आपको लगे कि जो चिनी है वो अच्छी तरह किसे पानी में मेल्ट हो चुकी है तब हम एक बार चेक कर लेंगे कि हमारी जो चाशनी है वो अच्छी तरह किसे बना है की नहीं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो चिनी है वो अच्छी तरह किसे बन चुकी है क्योंकि हमें एक तार वाली चाशनी चाहिए तो यहाँ पर हमारी जो चिनी में एक तार आ चुकी है तो अब हम इस टेज़ पर डाल देंगे हमारी मेदा को तो मेदा डाले के बाद फिर से हम गेस की फ्लेम को लो कर देंगे और मैदे को अच्छी तरह के से चशनी में चला कर मिक्स करेंगे ताकि मैदे में बिल्कुल भी लम्स ना रहे तो इसी तरह के से चला कर हम दो मिनिट के लिए मैदे को चशनी के साथ पका लेंगे तो दो मिनिट पकाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैदे में बिल्कुल भी लम्स नहीं है और जो हमारी बेटर है वो पेन को छोड़ने लगी है आप देख सकते हैं और बिल्कुल स्मूध सा एक बेटर बना है और ये आप धीरे धीरे पेन को छोड़ने भी लेगी है तो इसका मतलब हमारी जो ये मिटाई है वो अच्छी तरीके से बन चुका है तो अब हम गेस को आफ कर देंगे और बेटर को हम एक थाली या फिर कोई भी डबा में हम इसे सेट कर देंगे अब हम इसके उपर डाल देंगे कुछ ड्राइफूट्स और ड्राइफूट्स को भी अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे चमज की मदर से इस तरह से हलका हलका प्रेस करकर ताकि जो ड्राइफूट्स है वो अच्छी तरीके से बेटर में चिपक जाए तो अब हम इसे लगबग 10-15 मिनिट के लिए बर्फी को सेट होने के लिए रख देंगे तो 10-15 मिनिट होने के बाद मैंने डबे से बर्फी को निकाल लिया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो बर्फी है वो पूरी तरीके से सेट हो चुकी है तो अब हम इसको कट कर लेंगे तो यहाँ पर आप अपने मन पसंद कोई भी शेप देख सकते है बरफी को तो चलिए कट कर लेते हैं फहले बरफी को बहुत ही आसानी से आप देख सकते हैं जो बरफी है वो कट हो रही है तो यह लिजए फ्रेंस हमारी मेदे की बरफी बनकर तयार है बहुत ही आसान है इसे बनाना तो आप भी इस तरह किसे बना कर एक पर ट्राइ जोरूर करना और यह हमारी जो मेदे की बरफी है वो खाने में भी बहुत ही टेस्टी है तो चलिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए बाई